अनगा हुआ है उल्लो फ्रेंज तो आज मैं आप सब के साथ एक बहुती इजी सा डिजाइन एंद बहुती प्यार सा डिजाइन शेयर कर लेने जा रही है तो देखी यहाँ पर मैंने पहले से ही चेन बना के रख लिया है तो यह देखिए फ्रेंज यहाँ पर मैने 27 chains बना के लिए हैं अभी इसके साथ हम दो और chains बनाएंगे तो फिर हमारा यहाँ पर total 29 chains बना है अभी अभी जो हमने यह दो chains बना है इसको skip करके देखिए यहाँ पर आजाएंगे सिंगल क्रोशें बनाके लेंगे फिर हम नेक्स चेन में आएंगे फिर सिंगल क्रोशें बनाएंगे फिर से नेक्स चेन में आएंगे फिर से सिंगल क्रोशें बनाके लेंगे तो यह देखिए, friends, कुछ ऐसे बनकर आरहा है हमारा ये design और ये हमारा first row बनकर तयार हो रहा है तो ये जो design बन रहा है friends, ये बहुत ज़ादा easy है और उसके साथ साथ बहुत सुंदर है तो चलिए इस रो को हम पूरा सिंगल क्रोशे के साथ बनाकर पूरा करके देते हैं तो अभी यहाँ पर देखिए फ्रेंज इस पूरे रो को हमने सिंगल क्रोशे के साथ पूरा कर लिया है अभी यहाँ पर हम 1 and 2 chains ऐसे अभी हम इसको ऐसे turn कर लेंगे और अभी देखिए हम इसको छोड़के यहाँ पर आ जाएंगे उनको एक बार ऐसे प्रोशे भूख में रैप करके यहाँ पर आ जाएंगे और वान हाफ डबल गुशे हमने यहाँ पर बना के ले लिया है फिर्से हमने उनको एसे क्रोशे हुख में रैप करगे लिया सेम स्टीच में आकर फिर सें और एक हाफ डबल गुशे ऐसे हम बना के लिए को अभी देखे फ्रेंट्स यह जो नेक्स्ट स्टीच है इसको हम स्कीप करके यहां पर आजाएगे फिर से हम उनको ऐसे रैप करके लेंगे यहां पर आजाएंगे यह थ्री लूप्स के अंदर से उनको ऐसे लेकर आना है जो कि एक हाफ डबल क्रोशिया बनकर आये है फिर से सेम स्टीच में सेम यह जो स्टीच है और सेम यह जो पैटन है इसको हमने बना के ले लिया है यानि की और एक हाफ डबल क्रोशिया फिर से हम यह जो नेक्स्ट स्टीच है इसको स्कीप करके उसके नेक्स्ट जो स्टीच है वहाँ पर आके यह सेम स्टीच और पैटन को रिपीट करके लेंगे और ऐसा ही हम इस पूरे रो में इस पैटन को देखिए आप अब देख पा रहे हैं कि बहुत है सुन्दर दिख रहा है अमारा यह पैटन तो अभी देखें इस पूरे रो में हम यह जो पैटन हम यहाँ पर बनाए है इसको बनाके लेंगे तो अभी यह देखें इस पूरे रो को हमने कम्प्लेट करके ले लिया है और अभी देखें फ्रेंज हम यहाँ पर आ जाएंगे यहाँ पर आके हम वान हाफ डबल क्रोश्चर ऐसे बनाके लेंगे यहाँ से हम वान चेंड बनाएंगे फिर इसको ऐसे टर्न करके लेंगे अभी देखिए यह जो स्टीच है इसका यह जो बैक लूप है मतलब यह वाला जो लूप हम सिर्फ इसके अंदर से क्रोश्चर को डालके वान सिंगल क्रोश्चर बनाके लेंगे तो यहाँ से हमारा नेक्स्ट रोब स्टार्ट होता है फिर से हम देखिए नेक्स्ट स्टीच में आ गए है और नेक्स्ट स्टीच का यह जो बैक लूप है इसके अंदर से हम प्रोश्चर मुख को डालके उनको ऐसे लेकर आएंगे और वान सिंगल क्रोश्चर बनाएंगे फिर से नेक्स्ट वंचिम में आके बैक लूप के अंदर से उनको लेकर न हाएंगे और वान सिंगल क्रोशें और ऐसे हम आगे भी बनाते हुए जाएंगे यानि कि हर एक स्टीच में आके उसका यह जो बैक लूप में देखिए यहाँ पर दो धागा दिख रहा है जेकिन हम सिर्फ यह बैक लूप में आएंगे और इसके अंदर से उनको लाएंगे और यह सिंगल क्रोशें बना के लेंगे तो यह देखिए फ्रेंज कुछ ऐसा डिजाइन हमारा यहाँ पर बनकर आ रहा है तो चलिए आगे भी हम इसी डिजाइन के साथ इस रो को पूरा बना के लेते हैं और यहाँ पर फिसे देखिए फ का यह जो स्टीच है इसके अंदर से फिर से हम क्रोशी मुख को डाल के और एक सिंगल क्रोश ऐसे बना के ले लिए हैं अभी फिर से हम यहाँ से दो चेन बनाएंगी इसको ऐसे टांड करेंगे और देखिए यहाँ पर आ जाएंगी दिखिए इसको हम स्कीप कर रहे हैं इसको क्रोशए मुख के साथ रैकर ले लिया है यहाँ पर आ जाएंगे हाफ डॉशे बनाके लेंगे तो णे मैं ने और फिर से सेब स्टीच में आकर और एक हाफ डॉश ऐसे हैं तो यह नेक्स्ट जो स्टीच है इसको स्कीप करके हम यहां पर आजाएंगे तो यहां पर हमें जो स्टीच बनाए है बिल्कुल सेम वही स्टीच वही पैटन हम फिर से यहां पर भी बना के क्लिए रहे हैं तो चलिए इसी सेम पैटन के साथ हम इस रो को भी पूरा करके लेते हैं और इसको हम थोड़ा और भी बना के आपको दिखाते हैं कि कैसा बना है हमारा आज का यह GRE और अभी यहां पर आप देख पा रहे हैं फ्रेंज यहresist हमें पूरा बना के ले लिया है और अभी यह देखिए फ्रेंज इस डिजाइन को हमने पूरा बना के डेल लिया है तो आप देख पारे हैं कि कितना सुन्दर लग रहा है हमारा आज का यह डिजाइन देखिए दोनों तरफ ही बहुत सुन्दर दिख रहा है तो कोई भी साइट आप यूज करके ले सकते हैं इससे आप बहुत साड़े चीज बना के ले सकते हैं लेकिन देखिए अभी तो गर्मी बहुत जादा है तो अगर कोई इससे शॉल या सोटर या जैकेट बनाना चाहते है तो आप उसको बना सकते हैं चैकेट सब्सकед डिजर के साथ और भी कहिंदा को आप इसके साथ कांपीश या गलिचा बनाके ले सकते जो की आप प्रिक्टंगल या स्क्वेर स्कुएर शिप की सेंट्र पीश या टेबल ना कीमदा को बना मूबाइल यह सब भी बनाके ले सकते हैं. तो देखिए मेरा यहां पर जो साईज एसके साथ मैं एग मूबाइल कावर बनाके ले सकते हैं। तो यह दिखिए मेरे पाथ एक ऐसा फेज़ बना है तो यह इसको आम परिफेक्ट Pas 4T तो इसको अभी हम stitch कर लेंगे इस तरफ और इस तरफ को और यह जो मुह है उपर के साइड इसको हम ऐसा open short देंगे और फिर अब चाहे तो यहाँ पर एक बटन भी लगा के ले सकते हैं तो देखिए है ना बहुत ही कमाल के आईडिया और देखिए फ्रेंज आज हमने यह जो स्टीज बना के आपके साथ शेयर किये हैं यह जिसको प्रोशिया कुछ भी नहीं आता है वो भी बहुत आसानी से बना के ले पाएगा तो यही था हमारा आज का वीडियो आई होप कि आज की इस वीडियो आप सबको बहुत अच्छा लगा है और अगर अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर लेना अगर आप इस चैनल में नहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना तकि आगे भी जितनी भी वीडियो इस चैनल में अप्लोड होंगे, उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। हम मिलते हैं और एक नए वीडियो में और एक नए पैटन के साथ तब तक के लिए बाई बाई